Welcome back to my channel Deep Classes, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है लड़की जिसकी मैंने हत्या की। कहानी की भाषा शैली पर एक टिप्पणी लिखिए। आज के वीडियो में हम इस क्वेश्चन के आंसर को जानेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही MHD से रिलेटेड अदर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की playlist में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। कथाकार आनंद की कहानी लड़की जिसकी मैंने हत्या की की भाषा गत्यात्मक है। कहानी पढ़ते हुए भाषा की गतिशीलता का बोध बना रहता है और कहीं भी यह नहीं लगता कि यह मूल कहानी का अनुवाद है। आनंद के पास भावों की तीव्रता को व्यक्त करने के लिए आवश्यक भाषिक सामर्थ्य है। प्रारंभ से अंत तक पाठक को कहीं भी भाषिक गतिरोध का सामना नहीं करना पड़ता। कथाकार आनंद का भावों को अभिव्यक्त करने का तरीका अत्यंत प्रभावी है। वह संवादों की अपेक्षा केवल संकेतों से भी पात्र की मनोस्थिति को व्यक्त करने में सक्षम है। यह देखने के लिए इस अंश को पढ़ना पर्याप्त होगा कि चेन्नम्मा ने मुंह ना खोला, सिर फिर से झुका लिया। मेरे देखते ही देखते आंसू की दो चमचमाती बूंदें उसके गालों पर से फिसल गई। वहीं उसका दिया मौन उतर गया। उसकी शुभ्र आत्मा को घेरे अज्ञान के पर्दे को उतार फेंकना मेरा काम था।
किसी भी स्थान पर पहुंचने के लिए एक रास्ता पकड़ पकड़कर उस पर कदम रखकर चलते चलते वह स्थान समीप ही आएगा। इस विश्वास में बहुत दूर चले जाने के बाद कोई रास्ते ना मिले और यह कहे कि हम जिस रास्ते पर चल रहे थे वह ठीक रास्ता नहीं, बल्कि हम अपने गंतव्य से दूर चले जा रहे हैं, तो कैसा लगेगा? मैंने अपनी बातों से चेन्नम्मा के मन पर लगभग ऐसा ही प्रभाव उत्पन्न किया था। आनंद की भाषा मर्म को छू जाती है। वह जो कहना चाहते हैं वह वही कहते हैं। उनकी भाषा विषय से भटकती नहीं है। उदाहरण के लिए इस अंश को देखिए। मुझे इतना ही याद है, जब होश आया तब देखा वहां खड़े दो तीन लोग मेरे मुंह और सिर पर पानी छपछपा रहे हैं। मेरी नाक से खून बह रहा था। मुझे किसी बात का होश नहीं था। शव के पास आकर बड़ी आशा से देखा कि और जान है कि नहीं। वह केवल भ्रांति थी। यह भ्रम देखकर मन ही मन मैंने अपने से कहा, यह कैसा पागलपन है। उसकी देह में छिपा वह हिमकरण कभी का उड़ चुका था। वह पुण्य या पाप से परे हो गया था। अमृत सूख चुका था, बची थी केवल विष की खली। लेखक द्वारा कहानी लिखने के लिए जिस शैली या शैलियों को अपनाया गया वह रोचक होने के साथ कहानी के मंतव्य को प्रभावशाली ढंग से स्पष्ट करने में सहायक भी है। इस कहानी में पूर्व दीप्ति शैली, संवाद शैली और एकालाप शैली का प्रयोग है। पूर्व दीप्ति शैली में कहानी शुरू होने के बाद भी पाठक कहानी के प्रारंभ में ही उससे बंध जाता है। वह लेखक के अतीत के चलचित्र के प्रभाव से बाहर नहीं आता। कहानी के मध्य और अंतिम हिस्से में मुख्य रूप से संवाद शैली और आंशिक रूप से एकालाप शैली प्रयोग है।
यह कहानी संवादों के बीच ही खुलती है। नैरेटर का एकालाप कहानी का मंतव्य स्पष्ट कर देता है। निष्कर्षतः यह कहा जा सकता है कि कहानी की भाषा और शैली उसके कथ्य का अविभाज्य अंग है। इन्हें अलगा कर देखना उचित नहीं होगा। तो इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यही खत्म होता है, जिसमें हमने जाना लड़की जिसकी मैंने हत्या की कहानी की भाषा और शैली के बारे में। अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.